गुर्माइब दिए श्ट्राइब राहुल सब्सक्राइब तोपिक नंबर सिस्टम एक्सराइब 1.4 में पढ़ेंगे वह सब्सक्राइब को क्या करना है आप पहले जोटे क्लास में क्लास 4 क्लास कि तुम्हें आप पढ़ रहे थे अब हम क्या करेंगे आपके डिंडल आउंड टर्वाली नंबर में रिप्रिजेंट करना है अब तो आप क्कवेंस याप को क्या करना एक प्रिप्रेशन करना है जैसे हमारी पास नंबर्स क्या रहा है 3.765 आप शाइसे नहीं जैसे आप हम इसके लिए sequence से one by one करेंगे जैसे हम आए लिखा रहे रहे अरद रहा नमबर लाइन हम यहां पर नमबर लाइन बना दिया है इस इंटेगर बना दिया है पॉश्कित वाले अपर तो अभी आप देखेंगे जो त्री पॉइंट यह लिखा है आपर पहले हैं पहले हम क्या कर मैंने यहां पर लिख दिया था नंबर 3.765 3.7 means 3.7 अभी 65 को हम क्या करें कि सेकें जब बनाएं लाइन तो उसमें हम करें पहले हैं पहले हम 3.7 मतरी किस नंबर की बीच में आता है यह नंबर 3 & 4 की बीच में आता है तो हम यहां पर बना लेते हैं नंबर लाएं अब आपको पता है 3 & 4 की बीच में बहुत से नंबर आते हैं क्योंकि जब हम नंबर लाइन बनाते हैं तो उसकी में आपको पता है कि 3.1 3.2 3.3 नंबर साता है ठीक है यह होगी आपको 3 अब 3 की बात क्या आएगा 3.1 3.2 3.3 3.4 3.5 3.6 3.7 3.8 3.9 अब जब 3.9 आएगा उसके अगर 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 आपको नंबर लाएगा तो क्या जाए गता है 4 अब देखेंगा यहां पर आपको तो नंबर दाऊ 3.7 अब आपको तो यहां पर यहां पर 3.7 जोता तो किसके बीच में आ रहा था 3.7 नंबर के बीच में आ रहा था बट आपको यह जो नंबर है कौन सा नंबर अगर आप यहां पर देखें 3.7 कहां पर है 3.7 यह ठीक है अब आप 3.7 के बाद क्या लिखा है 3.76 किस नंबर के बीच में आएगा वो किसके बीच में आएगा यह 3.7 एट की क्या अब बीच में आएगा तो यहां पर लिखते दे तें क्या लिखोंगे अब जो नंबर आपको 3.7 यह होगा, 3.76, यह नमबर किसके बीच में आएगे? 3.7 and 3.8 नमबर के बीच में आएगा ती, जासे आपके लिख दें, the number, 3.76, 3.76, किसके बीच में आएगा? 3.7 and 3.8 के बीच में आएगा ती, यह पर 5 सेकंड के लिए करेंगे, यह हो गया, लाइन बिट्वेइन, बिट्वेइन, 3.7 and 3.8, यह जो नमबर आपको आएगा यहां पर, वो किन के बीच में आएगा? 3.7 and 3.8 के बीच में आएगा, तीक है? अब हम आदेखें, यह numbers हो गया, 3.7 and 3.8, अब हम 3.7 and 3.8 की लाइन बना लेते हैं, देखें, 3.7, 3.8 की कैसे लाइना बना होगे? यह कर देखें, तो यहां पर हो जाएगा 3.7, अब आपको पता है, 3.7 मतब क्या होता है? आप इसको 3.7 0 भी ले सकते हैं, क्योंकि आपको पता है, decimal के बाद value नहीं होती, 0 की, पर इसको हम जब counting लिखने के लिए, 3.7 0, आपको पता है, 7 0 के बाद क्या आता है, 70 के बाद क्या आता है, 71, 72, तो स्टेम हम यहां पर वरी बूल करेंगे, 3.7 0, 0 मैं आपके नहीं लिख रहा हूँ, बट आप देख सकते हो, बट 3.7 के बाद क्या आता है, 3.71, 3.71, 3.72, 3.73, 4, 3.75, 3.76, 3.77, 3.78, 3.79, अब जब 3.79 आता है, तो क्या आता है, उसके बाद आपका आता है हो, 3.8, means 3.80, means 3.80, means 3.80, कि बट इसमें जाती 0 की value भी नहीं है, इसलिए आप इमें 0, right, नहीं कर रहा हूँ, अब next, अब देख रहा हूँ, अब हमारा remaining क्या बच रहा है यहां पर, 5 भी बच रहा हूँ, क्योंकि हमने क्या ले लिए 70 के बाद यह numbers ले लिया था, अब हमारा क्या बच रहा है, यह कि 3.76, 3.76, यह किस numbers की बीच में आएगा, 3.765, 3.7 and 3.77 की बीच में आएगे, क्योंकि जब आप इसको start करोगे, तो क्या रहा 3.761, तो यह numbers किसकी बीच में आएगे, यह numbers लिखा है यह numbers के बीच में जिसलिए यहां पर मैं एक circle लगा देता हूँ, जिसके आप चाओगे, confused भी नहीं होगे, 3.7, यहां पर जैसे मैं first में सरतर लगा देता हूँ, तो यह numbers आपको किस में आया था, 3 and 4 की बीच में आ गया था, ठीके, उसके वाज़ जब नहीं बदल दिया तो numbers 3.7 आपको किस में आया, 3.75, इस numbers की बीच में आ गया है, next numbers आपको यह जो number था, वो किस में बीच में आगा, 3.7 and 3.78 की बीच में, अब आपका last जो numbers है, 3.765, 3.765, यह total number किस की बीच में आगा, 3.7, 3.77 and 3.78 की बीच में आगा, क्योंकि जब इसको counting होगे, 3.770 बीच में आएगा, और यहां पे कहा है, 3.65 है, तो 3.770, आपको पता है, इस में के बाद हम one more digit counted है, पर आपको मैं इसमें समझा रहा हूं, counting बता रहा हूं, कि 3.770, 7.72, 7.73, जब हम करते जाएगे, तो बीच में, 10.75, 6.65 पीच में आएगा, तो आपको 75 पीच में की बीच में आएगा, यह नंबर की बीच में नहीं आएगा 700 यह नंबर की बीच में आएगा, I am bad as you pay we양 Quebec, बताइब हम जाओं की बीच में आएगा? थ्री एंडेट 3.76 and 3.77 की बीच में यह नंबर्स आएगा आपको 3.765 क्योंकि आप देखिए 76 765 761 762 763 यह नंबर्स इसके बीच में इसके नंबर्स बीच में तो हम यहां पर दिख लेते हैं इसको इसको इसके अदम मुझा यह नंबर्स बना रहा है तो आरी यहां पर थे और बना वश्किन हे लिच लेते हैं क्या dua नंबरivesse क्रें यहां कि कि यहां पर कोई मतलब है नहीं बतोंगे आप यहां पर 3.765 आंप पकर इसा सि Gar T तो बताईए का 3.765 किस नंबर के बीच में था तो 3.7 आपके किस नंबर के बीच में आया है दा नंबर दा नंबर 3.765 किस नंबर के बीच में है लाइन के बीच में है between 3.76 and 3.77 यह इस numbers के बीच में आए आपके number 9 बना देतो हूँ दीखेए हूँ यह numbers हो गए अब आपको बता है कि 3 3.761 3.76 3.76 का मतलब होगा 7.3.760 यहां पर आपको राइट करना है तो आपको कर सकते हो पर इसका वह यहां पर बता है यहां पर देशमान की बाद की बाद की इसलिए आप यहां पर जो काउंट करेंगे तो 3.76 0 लेकिक ओंट करेंगे कि यहां पी क्या जाई रहा हूँ, 3.761, 3.762, 3.763, 3.764, 3.765, 3.766, 3.767, 3.768, 3.769, और लाट में आपको क्या जाएगा, 3.777, क्योंकि 60 के बाद क्या जाएगा, 67, यह आपका नमबर्स आजाएगा, यह आपका नमबर्स आजाएगा, तो नमबर्स आपको क्या जाएगा, यह नमबर्स में, किस नमबर्स के बिटमें बेंगे, नमबर्स आजाएगा, यह नमबर्स के बिटमीन में, आप ऐसे और नमबर्स ले सकते हो, और उसको आप अप रिप्रेजेंट कर सकते हो, तो हाई से हाई numbers को आप represent number line यह हैं represent कर सकते हैं उसके लिए आपको one point point देखना पड़ेगा जब आप इसको clear कर लोगे तो आपसे क्या होगा, all these numbers line clear आपसे बंद लगेगी, ओके, thank you strength